आखिरकार सेरेना वीलियम्स 23 वे ग्रैंड स्लैम पर कबजा कर ओपन एरा में सरवाधिक सिंगल्स वुमेंज ग्रैंड स्लैम जीतने का किर्थिमान रशने में काम्याब हुई शनिवार को साल के पहले ग्रैंड स्लैम उस्ट्रेलियन ओपन के फाइनल में खुद से एक साल बड़ी 35 वर्षिय सेरेना ने अपनी बहन वीनस को आसानी से सीधे सेटों में 6-4-6-4 से मात दी इसके साथ सेरेना अफ फिर से वर्ल नमबर वन पर काबज हो गई है सेरेना ने सरवाधिक सात्वी बार उस्ट्रेलियन ओपन का सिंगल्स खिताब हासल करने का भी रिकॉर्ड बना डाला है ओल टाइम ग्रैंड स्लैम की बात करें तो सेरेना छे बार उस्ट्रेलियन ओपन जीत चुकी पूर्व उस्ट्रेलिया इक हिलाडी सेरेना जर्मनी की स्टेफी ग्राफ को पीछे छोड़ते वे उपन एरा में सरवाधिक सिंगल्स महला ग्रैंड स्लैम जीतने वालों की लस्ट में पहले नंबर पर आ गई है पिशले साल विम्ब लंडन का टाइटल जीतने के साथ उन्होंने दिगज ग्राफ के उपन एरा के सरवाधिक 22 वे ग्रैंड स्लैम जीतने की बराबरी की थी लेकिन उसके बाद यूएस उपन का सेमे फाइनल गमा बैठी थी 1968 में खत्म हुए एमिचर एरा को शामल करते वे आल टाइम सरवाधिक ग्रैंड स्लैम सिंगल्स जीतने की बात करें तो आस्ट्रेलिया की मार्गरेट कोर्ट अब भी सेरना से आगे है पूर्व आस्ट्रेलियाई स्टार कोर्ट ने 24 सिंगल्स ग्रैंड स्लैम पर कबजा किया है